चत्रपति शिवाजी की मोत के बाद माराथे दो हिस्सों में तक्सिम हो गए माराथों के एक गिरो शिवाजी की मोत के बाद उनके बेटे संभाजी को अपना हुक्मरान बनाना चाहता था जबके दूसरा तबका संभाजी के दस साला सोतेला भाई राजा राम को माराथों के ताजो तक्त का मालिक बनाना चाहता था लेकिन संभाजी ने सख्ती से काम लेते हुए ताजो तख्त को अपने हाथ में ले लिया और साथ ही अपनी ताकत वा कुवत बढ़ाने के लिए उसने एक और काम किया वो ये के उन दिनों औरंग जेब के बागी बेटे शेहजादा अकबर ने भी उन्ही इलाकों में पना ली हुई थी लिहाजा संभाजी ने उसके साथ राबता कायम करके उसे अपने साथ मिला लिया और उसे एक तरह से अपनी पना में लिया था शेहजादा अकबर के साथ संभाजी ने वादा किया कि वो ना सिर्फ अपने बाप की मौत का इंतिकाम लेगा बलके शेहजादा अकबर को हिंदुस्तान का शेहंशा बनने में मदद देगा छतरपती शिवाजी की मोत के बाद मुगल लशकर एक तरह से मुतमाइन हो गए थे कि अब कोई बगावत नहीं उठेगी लेकिन संबाजी ने बगावत का सिलसिला शुरू कर दिया कहते हैं कि वो दसारा के तेहवार के बाद लशकर लेकर निकलता और लूट मार करके अपने लिए दोलत के अंबार लगाने लगा सबसे ज्यादा उसने खान देश और बुरहानपुर के इलाकों में लूट मार खड़ी की थी ये भी कहा जाता है कि संबाजी की उस लूट मार के सिलसिले में बहुत से मुआजज़ लोगों ने अपनी बीवियों व लड़कियों और बच्चों को इसलिए अपने हाथों से कतल कर दिया कि मराठों के हाथों उनकी इजद व आपरू महफूज रहे जगा जगा हमलावर होकर संबाजी ने बस्तियों को नजरे आतिश करना शुरू कर दिया आखिर उसने इहमत नगर पर हमलावर होने की कोशिश की लेकिन नाकामी का मुझ देखना पड़ा दूसरी तरफ औरंगजे भी गाफिल नहीं थे उन्होंने माराठों के खिलाफ कारवाई करने के लिए अपने काम की इप्तेदा की सब उससे पहले उन्होंने एक लशकर अपने सालार हसन खान की कियादत में रावाना किया जिसने आगे बढ़कर कलियन के किले पर कबज़ा कर लिया दूसरा लशकर एक और सालार शाहबुद्दिन की कमानदारी में रावाना किया जिसने नासिक पर हमलावर होकर उसका मुहासरा कर लिया इसके अलावा अपने एक और सालार गफुरल्ला और अपने बेटे शाह आलम को अहमद नगर की हिवाज़त के लिए बेजा अपने दूसरे बेटे शहज़ादा आलम को एक लशकर दे कर बीजापुर की तरफ से माराठों को मिलने वाली इमदाद को रोकने के लिए रावाना कर दिया जबके अपने एक सालार खान बहादुर को माराठों पर जर्ब लगाने के लिए रावाना किया इस तरह ओरंग जेप ने अपने कई लशकर जुनूबी इलाकों में फेला कर ना सिर्फ बीजापुर के हुकमरानों बलके माराठों की असकरी ताकत का भी नाक में दम करके रख दिया था उन मारकों के दोरान संबा जी को अक्सर मुकाम पर शिकस्त का सामना करना पड़ा और हालत से मायूस होकर संबा जी ने इंतिहाई जुरूप में गोवा की तरफ पुर्तगालियों के हाँ जाकर पना ले ली उन हालत ने शेहजादा अकबर को मायूस कर दिया उसने तो बगावत इसलिए खड़ी की थी के हिंदुस्तान का शेहसाब बन जाएगा लेकिन जब संबा जी पुर्तगालियों की तरफ चला गया तब अकबर मायूस हो गया के संबा जी उसके लिए कुछ नहीं करेगा चुनंचे उसने इरादा किया कि वो एक कश्टी या जहाज पुर्तगालियों से लेका और उसमें सवार होकर इरान में जाकर पनाह ले लेका लिहाज़ा वो गोवा के करीब पहुंचा नवंबर में उसने एक जहाज खरीड लिया और उस जहाज के जरिये इरान की तरफ रावाना होने ही वाला था कि संबा जी ने दो अश्खास दुरगादास और अपने दस्तेरास कवी केलाश को उसके पास बेजा और उसे इरान जाने का इरादा तरक करने के लिए कहा और उसे ये भी यकिन दिलाया के अनकारीब उसकी मदद की जाएगी और तख्तो ताज हासिल करने में अब किसी किस्म की कमी और कोता ही नहीं की जाएगी शेहजादा अकबर मान गया और इरान जाने के बजाए फिर शिवाजी महाराज के बेटे संभाजी के पास आ गया अब औरंगजेब पूरी ताकतवा कुवत के साथ माराठों के खिलाफ हरकत में आ गये थे सुर्ते हाल ये हो गई थी कि माराठे आगे आगे और औरंगजेब के लशकरी उनके पीछे थे और अब बड़ी तेजी से मुगल लशकरों ने माराठों के इलाकों पर कबजा करना शुरू कर दिया था बागी शेहजादा अक्बर ने जब देखा कि उसके बाप ने बड़ी तेजी से बागियों को कुचलने के साथ साथ माराठों का भी कतले आम करते हुए उनके इलाकों पर बड़ी तेजी से कबजा करना शुरू कर दिया है तब वो बुरी तरह मायूसी का शिकार हुआ हिंदुस्तान से निकल कर मसकत के रास्ते वो इरान चला गया और वहाँ पना ले ली दूसरी तरफ शिवाजी के बेटे संभा जी ने कुछ इलाकों में लूट मार करने के बाद एक मुकाम पर अपने लशकर के साथ कयाम किया और उसी दोरान ओरंग जेब के एक सालार मुकर्राप खान ने माराठों पर हमला कर दिया और उन्हें उधेड कर रख दिया संभा जी और उसके दस्ते रास केलाश दोनों को गिरफतार कर लिया गया इन दोनों के साथ उनके 25 आला सालार भी गिरफतार हुए थे आखिर संभा जी वाकेलाश और दूसरे साथियों को औरंग जेब के सामने पेश किया गया और उन दोनों को मौत के घाट उतार दिया गया संबा जी के मौत के बाद उसके सोतेले भाई राजा राम को माराठों ने राइगर्ड के मुकाम पर अपना हाकिम तसलिम करते हुए तखत नशीन किया लेकिन राजा राम को हकूमत करने का मौका नहीं मिला इसलिए के औरंग जेप उनकी ताक में थे एक मौके पर औरंग जेप के लशकर ने माराठों के दारूल हकूमत का मुहासरा कर लिया राजा राम अपने एहले खाना के साथ भाद निकलने में काम्याब हो गया और दर बदर की ठोकरें खाने लगा जब औरंग जेप ने माराठों के मरकजी शहर पर भी कबजा कर लिया तो वहां शिवाजी की खानदान की तमाम उरते बच्चे और संबाजी के बच्चे जिन में से उसका एक साथ साला लड़का शाहो जी भी शामिल था सब गिरफतार हुए और औरंग जेप के पास लाए गए और उनके सामने पेश किया गया औरंग जेप ने उनसे नहायद बाइज़द सुलू किया और उनके आरम और आरईश का पूरा खायल रखा गया इस तरह मराठों की उन बगावतों को खत्म करते हुए दक्कन को ओरंग जेप आलमगीर ने अपनी सल्तनत में शामिल कर लिया था